नमस्कार, मैं हूं विनय सिंह, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आपको जानकारी दे दें कि रांची में लगातार पंचायत सचिव अभ्यर्थी, जेटेट अभ्यर्थी, लातेहार जिला पुलिस, गृह रक्षा वाहिनी का आंदोलन चल रहा है और ये जब तक इनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक नहीं हटेंगे। लेकिन पंचायत सचिव के अभ्यर्थियों के साथ एक मुलाकात दुमका में भी हुई है मुख्यमंत्री की। मुख्यमंत्री यहां पर जवाब देने से कतराने लगे। मुख्यमंत्री को जब दुमका में पंचायत सचिव अभ्यर्थियों ने क्वेश्चन पूछा कि आप हमारे लिए क्या सोच रहे हैं, चुनाव में तो हम आपके लिए सोचते हैं, तो मुख्यमंत्री को आंसर नजर नहीं आया। मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर कह दिया कि उन्हें तो जानकारी ही नहीं है कि पंचायत सचिव का कोई परीक्षा भी हुआ था और परीक्षा हुआ था तो रिजल्ट उसका बाकी है और रिजल्ट बाकी है तो हाईकोर्ट में मामला था, यानी कि इधर उधर की बातें करने लगे। बॉडी लैंग्वेज मुख्यमंत्री जी की साफ साफ बता रही थी कि वो यहाँ पर आंसर देने में बेटर महसूस नहीं कर रहे हैं। पंचायत सचिव अभ्यर्थियों का इन दिनों रांची में जबरदस्त आंदोलन चल रहा है और इसके साथ ही साथ अब दुमका क्षेत्र में मुख्यमंत्री चुनाव प्रचार में पहुंच रहे हैं, स्टूडेंट्स उन्हें घेर कर जवाब मांग रहे हैं। जेटेट को लेकर भी सेम चीज हुआ, अभ्यर्थी उनसे सवाल पूछने लगे, मुख्यमंत्री जी ने फिर से वही दोहराया, वो पूरे मामले को देखेंगे, आप रांची में आकर के हमसे पूरी मुलाकात कीजिए, अपनी समस्या बताइए। मंत्री बादल पत्रलेख भी मौके पर मौजूद थे। कोई भी मंत्री जल्दी नहीं चाहते हैं कि कोई बातचीत सीधा मुख्यमंत्री तक जाए। बादल पत्रलेख ने तो यहाँ तक कह दिया कि आप हमारा नंबर लेकर के बताइए, ऐसी दिक्कत है तो पहले क्यों नहीं बोले। सवाल ये उठता है कि क्या पूरी सरकार की कुनबा झूठ बोल रही है या इन्हें सही में कुछ नहीं पता है कि हाईकोर्ट का डिसीजन में क्या आया, क्या इन्हें किसी ने नहीं बताया होगा। इरफान अंसारी भी मौके पर मौजूद थे। अब हर किसी को ये लग रहा था कि जब मुख्यमंत्री के कान में सीधी बात जा रही है, ऐसे में कल को दिक्कत हो सकती है। मुख्यमंत्री सवाल पूछेंगे कि आखिर स्टूडेंट्स के साथ दिक्कत क्यों हो रही है, या तो मुख्यमंत्री सब कुछ जानकर अनजान बन रहे हैं या उनका जो मंत्रिमंडल का कुनबा है वो मुख्यमंत्री को अंधेरे में रख रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि रांची में आप सारे लोग हमसे आकर के मिलिए, यानी कि रांची में आज कोई वार्ता हो सकती है। जो हम तक सूचना आ रही है कि दुमका में जब चुनाव प्रचार हो रहा था तो चुनाव प्रचार के दौरान ही स्टूडेंट्स बड़ी संख्या में बड़ी संख्या में मिलने पहुंचे। सभी लोगों का ज्ञापन और समस्या को देखते देखते मुख्यमंत्री का हौसला भी पस्त हो गया। उन्होंने कहा कि अब आज की बात इस पर नहीं करेंगे।
थोड़ी हमें आज रेस्ट की जरूरत है। ये सब कुछ तब हो रहा है जब दुमका में उपचुनाव होने वाला है। जाहिर सी चीज है कि सरकार की प्रतिष्ठा इस पर लगी हुई है। अगर दुमका में उपचुनाव हार जाती है मुख्यमंत्री की जो पूरी कुनबा है इसके रहने के बावजूद, तो ये बहुत बड़ा इसका झटका लगेगा, इसके बहुत ही गंभीर परिणाम दिखेंगे। और साथ ही साथ स्टूडेंट्स के दिमाग में भी ये आ चुका है कि अगर उन्हें नौकरी नहीं मिलेगी तो इस उपचुनाव में वो खुलकर सरकार का विरोध करेंगे, जैसा कि पूर्व सरकार के साथ में हुआ था। यही कारण है कि सरकार के माथे पर चिंता की लकीरें देखी जा रही हैं। अब सरकार के हर हर मंत्रिमंडल के सदस्य को ये लग रहा है कि इनके लिए आन का प्रश्न है इस उपचुनाव में जीत दर्ज करना। यही कारण है कि दुमका में जब पंचायत सचिव के अभ्यर्थी मिले, दुमका में जब जेटेट के अभ्यर्थी मिले, तो यहाँ पर सारे बच्चों को आश्वासन दिया गया। जो मंत्री साथ में मौजूद थे, जो विधायक साथ में मौजूद थे, उन्होंने पूरा समझाने का कोशिश किया। उन्होंने ये कहा कि उनके संज्ञान में ये मामला आज आया है, आप लोगों को हक मिलेगा, जल्द ही मिलेगा, आप चिंता मत कीजिए, आप वापस चले जाइए और रांची में आकर के मिलिए। क्या अभी तक इरफान अंसारी जी को, बादल पत्रलेख जी को, मुख्यमंत्री जी को क्या जानकारी नहीं है कि झारखंड में क्या हो रहा है? झारखंड के कई मंत्री ने इस पर ट्वीट किया है, झारखंड के कई मंत्री की चिट्ठी है हमारे पास, जिन्होंने मुख्यमंत्री को लिखा है कि पंचायत सचिव अभ्यर्थियों की ज्वाइनिंग करवाइए, जेटेट वैकेंसी को निकालिए। गृह रक्षा वाहिनी और लातेहार पुलिस का जो आंदोलन चल रहा है ये अच्छा संकेत नहीं है, इसका इसका दुष्परिणाम हो जाएगा। लेकिन सरकार को जब सत्ता मिलती है तो सत्ता की चाबी कुछ ऐसी है और ये कुर्सी कुछ ऐसा है कि सब कुछ बदल जाता है। लोगों को पता ही नहीं चलता है कि जिस जनता ने उन्हें सराखों पर बैठा दिया था वो उतारना भी जानती है। यही कारण है कि रांची से लेकर दुमका तक आंदोलन की आवाज पहुंच रही है। बड़ी संख्या में पंचायत सचिव अभ्यर्थी डटे रहे, रात को भी डटे रहे, बारिश हो चाहे तूफान हो, इनका साफ कहना है कि इस बार नौकरी लेकर लौटेंगे, क्योंकि आश्वासन वाली जो स्थिति थी, जो स्टेज था, वो समाप्त हो गया है। अब इसमें आश्वासन की कोई गुंजाइश बची ही नहीं है, तो हम आश्वासन क्या लें और किससे लें? यही कारण है कि हर लोग जो पिछले दस दिनों से आंदोलन कर रहे हैं और जो दो दिनों से आंदोलन कर रहे हैं, सबके अंदर वही उत्साह बरकरार है। कहीं देखने से मोरल ग्राउंड पर और बॉडी लैंग्वेज में नहीं लगता है कि ये वापस लौटेंगे, क्योंकि इन्हें तो सीधा सीधा सत्ता को इन्होंने चुनौती दिया है और ये दिया है कि हमें नौकरी चाहिए। नौकरी ये फ्री में नहीं मांग रहे, इन्होंने परीक्षा पास किया है, परीक्षा पास करके बैठे हुए हैं और बच्चे वहां पर रो रहे हैं।
कई ऐसी तस्वीरें आ रही हैं जिसमें बच्चे रो रहे हैं कि वो अपना घर परिवार गरीबी में रह रहे हैं और उसके बाद इस नौकरी का सपना देखे थे, आज तीन वर्ष से सिर्फ आंदोलन कर रहे हैं। ये तीन वर्षों की आंदोलन की पीड़ा को सरकार को समझना चाहिए। तो क्या सत्ता में रहते हुए सरकार भूल जाती है और जब विपक्ष में वही सरकार के लोग चले जाते हैं तो उन्हें सब कुछ याद आ जाता है। आज आप देखेंगे कि जो विपक्ष है वो कल का सत्ता पक्ष था और जो कल का विपक्ष था आज का सत्ता पक्ष है। मुद्दे जैसे के तैसे हैं, कुर्सी बदली है, आवाज फिर से उठाई जा रही है। देखना होगा इस बार क्या सरकार मानती है और सरकार को हमें लगता है कि मानना पड़ेगा, क्योंकि जिस प्रकार की स्थिति बन गई है रांची की, मोरहाबादी मैदान के हर ओर स्टूडेंट्स का ही भीड़ नजर आता है और बहुत ही आत्मविश्वास के साथ बच्चे बैठे हुए हैं कि उन्हें निश्चित रूप से रिजल्ट मिलेगा और रिजल्ट सरकार को देना पड़ेगा। यही कारण है कि दुमका में जब मुख्यमंत्री से मुलाकात हो गई स्टूडेंट्स के साथ में, तो मुख्यमंत्री के पास सीधा आंसर नहीं मिला। और ये सीधा आंसर क्या रांची में मुख्यमंत्री आ गए हैं, क्या मिलेगा? ये भी एक बड़ा प्रश्न है कि आखिर एक सप्ताह से जो आंदोलन चल रहा है उसमें किसी को क्यों नहीं भेजा जा रहा है, क्यों नहीं भेजा जा रहा है, किसका इंतजार कर रही है सरकार? जब सारी चीजें मीडिया में आ रही हैं, सोशल मीडिया में आ रहा है, तो फिर सरकार को इंतजार किस चीज का है? हमारे साथ आप बने रहेंगे पूरा दिन भर, आपको हम जो ताज़ा खबर होगी वहां से सीधी रिपोर्टिंग, हमारे रिपोर्टर वहां मौजूद हैं जो आपको पूरी स्थिति हम समझाएंगे कि आज की डेवलपमेंट क्या हो रही है। हमसे जुड़ने के लिए आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद।